ओम नमः शिवाय। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका Rahasya Chalisa चैनल में। तो आज हम जानेंगे महाशिवरात्रि के दिन किस प्रकार पूजा करें कि भगवान भोलेनाथ हमें सुख समृद्धि के साथ धन की प्राप्ति भी करावें। हिंदू धर्म में महाशिवरात्रि का विशेष महत्व है। यदि आप इस दिन कुछ विशेष ज्योतिष उपायों को नियम पूर्वक आजमाएंगे तो आपके घर में खुशहाली के साथ साथ माता लक्ष्मी का भी आगमन होगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको याद दिला दूं कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन भी दबा लें ताकि सारे वीडियो के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। महाशिवरात्रि के दिन भक्त भगवान शिव को अनेक उपाय से रिझाते हैं जिससे उनके घर में समृद्धि बनी रहे। इस दिन शिवलिंग पर जल चढ़ाना और बेलपत्र से शिवलिंग को सजाना तो महत्वपूर्ण माना ही जाता है, साथ ही हम शिव भक्ति में लीन होकर व्रत उपवास भी करते हैं। ऐसी मान्यता है कि जो भी व्यक्ति इस दिन श्रद्धापूर्वक शिव जी की पूजन और ध्यान करता है उसकी समस्त मनोकामनाओं की पूर्ति होती है। वहीं यदि इस दिन ज्योतिष के कुछ आसान उपाय किए जाएं तो आपके धन में वृद्धि भी हो सकती है। यही नहीं, यदि आपकी शादी में अड़चन आ रही है, वैवाहिक जीवन में तनाव है, तो शिवरात्रि के दिन इन सभी उपायों से आप एक सुखमय जीवन व्यतीत कर सकते हैं। यदि आप शिवलिंग पर सही तरीके से कच्चे चावल चढ़ाती हैं तो आपके घर में कभी भी धन की कमी नहीं होगी। चावल चढ़ाने के लिए आपको कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए, जैसे आपको कभी भी शिवलिंग पर सफ़ेद चावल नहीं चढ़ाने चाहिए। ख़ास तौर पर यदि आप शिवरात्रि के दिन शिवलिंग पर चावल चढ़ाएं तो इसमें कुमकुम मिलाकर चढ़ाना आपके जीवन की आर्थिक समस्याओं को खत्म कर सकता है। यदि आपके घर में बेवजह धन की हानि हो रही है तो शिवरात्रि के दिन आप चावल के कुछ दानों के साथ एक रुपये का सिक्का भी शिवलिंग पर चढ़ाएं। शिवलिंग पर ग्यारह बेलपत्र चढ़ाएं। यदि आपको आपकी किसी इच्छा पूर्ति की चाह है तो महाशिवरात्रि के दिन भगवान शिव को उनका प्रिय बेलपत्र अवश्य चढ़ाएं।
शिव जी को यदि आप 11 बेलपत्र चढ़ाएंगी तो आपकी समस्त कामनाओं की पूर्ति हो सकती है। बेलपत्र अर्पित करते समय ध्यान रखें कि इसकी पत्तियां कहीं से भी कटी हुई ना हो। यदि आप इस दिन गाय या बैल को हरा चारा खिलाएंगी तब भी आपको लाभ प्राप्त होगा। यदि आपकी कुंडली में ग्रह दोष है और इनकी स्थिति कमज़ोर है तो आपको कई नुकसान झेलने पड़ सकते हैं, जैसे आपको नौकरी में उतार चढ़ाव देखने को मिल सकते हैं। महाशिवरात्रि के दिन यदि आप शिवलिंग का जल से अभिषेक करेंगे और ओम नमः शिवाय मंत्र का 108 बार जाप करेंगे तो आपकी नौकरी में आने वाली बाधाएं दूर हो सकती हैं। पति पत्नी साथ में यदि रुद्राभिषेक करें तो आपके वैवाहिक जीवन में जो समस्याएं आ रही हैं वह समाप्त हो जाएगी। इस उपाय से जल्द ही आपके जीवन की समस्याएं दूर हो जाएंगी। इसके साथ ही यदि आपकी शादी में देरी हो रही है तो माता पार्वती को लाल चुनरी और सिंदूर चढ़ाएं। अगर आपकी शादी हो चुकी है तो माता गौरी को चढ़ाए गए सिंदूर में से थोड़ा अलग कर लें और इसे नियमित अपनी मांग में लगाएं। पति को दीर्घायु मिलने के साथ साथ आपका वैवाहिक जीवन भी सुखमय होगा। यदि आप सेहतमंद बने रहना चाहते हैं तो महाशिवरात्रि के दिन आप शिवलिंग पर दुग्धाभिषेक करें। इस दिन यदि आप शिवलिंग पर दूध चढ़ाते हैं तो भगवान शिव की कृपा होती है और अच्छी सेहत का आशीर्वाद मिलता है। ध्यान रखें कि आप कभी भी तांबे के पात्र से शिवलिंग पर दूध ना चढ़ाएं। यदि आप घर की सुख समृद्धि चाहती हैं तो शिवरात्रि के दिन यहाँ बताए गए आसान उपायों को जरूर अपनाएं। अगर आपको यह स्टोरी अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल पर बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के बीच शेयर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।